वंदे मातरम साथियों आज के वीडियो में हम सामान्य विज्ञान से संबंदित 50 अती महत्वपून प्रशनों का अभ्यास करेंगे, जो गत वर्षों में विभिन प्रतियोगिता परीक्षव में पूछे गए हैं, आईए शुरू करते हैं 1. जीवो तथा वातावरन के पारस पर एक संबंधों का अधयन क्या कहलाता है? सही उत्तर है, एकोलोजी 2. सरी स्रेप एवं पक्षियों के बीच सयोजक कड़ी को कहा जाता है? सही उत्तर है, आक्योप्लेरिक्स 3. किसी पिंद का वेग को दुगना होने पर उसकी गते जूर जा क्या होगी? सही उत्तर है, चार गुना हो जाएगी 4. दंग चिकित सक किस प्रकार के दरपन का उप्योग करता है? सही उत्तर है, अव्तल दरपन 5. कैमरे का कौन सा भाग मानब नेत्र के द्रिश्टे पटल रेटिना के सद्रिश्य होता है? सही उत्तर है, फिल्म 6. मनुष्य के सौंदर्य के अध्ययन को कहा जाता है? सही उत्तर है, केलोलोजी 7. रुधिर में ग्लुकोज की मात्रा वढ़ने से कौन सा रोग होता है? सही उत्तर है, मधुम 8. पित रस के स्ग्रंथी से स्रावित होता है? सही उत्तर है, यकृत 9. पित रस पिताशय में जमा रहता है? 9. घरेलू क्यूच तार का प्रतिरोध होता है 10. एक अप्तल दर्पन की वक्रता केंग से जाने वाली किरंग के लिए आपतित कौन क्या होगा 10. ऐसी तरंगे जिनका धुबी करन नहीं हो सकता, क्या कहलाती है 11. लियूमेन किस भौतिक राशी का मातरक है 11. डायोर्ट से धारा कितनी दिशाओं में बहती है 12. बैटरी के धनात्मक भूप से जोड़े गए इलेक्ट्रोड को क्या कहते है 12. रासायनिक तौर पर हीरा क्या है 14. हाइड्रोजन से सबसे अधिक योगिक बनाने वाला तत्व कौन सा है 15. किसी भी रासायनिक योगिक की न्यूनतम संभव इकाई क्या है 16. प्रयोगशाला में संचलेशित किया जाने वाला पहला कावनिक योगिक कौन था 17. एक प्रित्रिम उपगरह में विद्यूत उर्जा का स्रोत क्या होता है 18. भारत का कौन सा परमानू उर्जा स्टेशन पुर्नत स्वदेशी है 19. जीवद्रव्य में अकारवनिक एवं कावनिक योगिकों का अनुपात क्या होता है 21. कोशिका भित्ती के स्पदार्थ का बना होता है 21. जेनेटिक्स शब्द का प्रयोग सर्व प्रथम के स्वेग्यानिक ने किया था 22. समवेग में परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है 23. पलायन वेग कप्षिय वेग का कितना गुना होता है 24. बंद्रव के किसी भाग पर डाला गया दाप सभी दिशाओं में समान रूप से लगता है ये किसका नियम है? सही उत्तर है पासकल 25. विद्यूत रूप में परमानु क्या है? सही उत्तर है उदासीन 26. पानी में लटके हुए कोलाई दीकंड किस प्रक्रिया से हटाए जा सकते है सही उत्तर है सकल्दन 27. कार्बन किस ब्लॉक का तत्व है? सही उत्तर है पी ब्लॉक 28. सोरियम बाइकार्गोनेट का साधारन नाम क्या है? सही उत्तर है बेकिंग सोडा 29 कांसा किसका मिश्धातू है सही उत्तर है तामबा और टिन 30 समुन्द की गहराय का पता लगाने में किस तरंग का उप्योग किया जाता है सही उत्तर है पराश्रव्य तरंग 31 ध्वनी को एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर क्या परिवर्तित रहती है सही उत्तर है आवरिती 32 जैसे जैसे वस्तु ठंडी होती जाएगी उसके ठंडे होने की दर कम होती जाएगी ये किसका नियम है सही उत्तर है न्यूटन का शीतलिन नियम 33. नमक मिलाने पर बर्फ का गलनान्ग पर क्या प्रभाव पढ़ता है? सही उत्तर है, गलनान्ग घटता है 34. रेगिस्तान में म्रिग मरीची का प्रकाश के किस घटना के कारण बनती है? सही उत्तर है, कूर्ण आंतरिक परावर्तन 35. जो वस्तु सभी रंगों को अवशोशित कर लेती है, उस वस्तु का रंग क्या होगा? सही उत्तर है, काला 36. लेंस की क्षमता बढ़ जाने से व्यक्ती में कौन सा द्रिष्टी दोश होता है? सही उत्तर है, निकत द्रिष्टी दोश 37. चान्दी के बाद विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन सा धातू है? सही उत्तर है, तामबा 38. लीची का कौन सा भाग खाया जाता है? सही उत्तर है, एरिल 49. क्लोरोफिल के केंडर में कौन सा धातू पाया जाता है? सही उत्तर है, मेगनेशियम 40. विटामिन एका रासायनिक नाम क्या है? सही उत्तर है, टोकोफिरोल 41. काली खांसी, शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? सही उत्तर है, श्वसंतंत 42. रोजिस्टेरॉन किस प्रकार का हॉमोन है? सही उत्तर है, मादा हॉमोन 43. मनुष्य के शरीर को कितने प्रकार की प्रोटीन की आवश्यक्ता होती है? सही उत्तर है, 20 44. मानाव शरीर में वसा का संचलेशन कहां होता है? सही उत्तर है, माइट्रो कॉन्रिया 45. मनुष्य का सबसे व्यास्तान कौन है? सही उत्तर है, प्रिदे 46. कौन सा पादप हॉमोन जख्मों को भरने वाला हॉमोन कहलाता है? सही उत्तर है ट्रावमेटिन 47. सापेक्षता का सिध्धान किस वैग्यानिक ने दिया? सही उत्तर है एलबट आइनस्पीन 48. अगनाशे ग्रन्ती कैसी ग्रन्ती है अन्तास्रावी या बाह्यस्रावी? सही उत्तर है योजक्चिन. दोनों अन्तास्रावी एवं बाह्यस्रावी 49. किस ग्लॉक के तत्व दुल्लब तत्व कहलाते है? सही उत्तर है योजक्चिन. एफ ग्लॉक 50. अस्थाय चुम्बक बनाने के लिए किस धातों का प्रयोग किया जाता है। सही उत्तर है। नर्म लोहा। तो ये थे सामान्य विग्यान से संबंदित 50. अती महत्वपून प्राश्न 6 प्राश्न अगले वीडियो में देखेंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा। कृपया कमेंट करके बताए। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए कृपया मेरे चैनल SS धावलर एजुटेक को सब्सक्राइब कर लेवे तब तक जय हिंद जय भारत। धन्यवाद।